इस वक्क के बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि 2000 की नोट बंद हो चुकी है जी हाँ भारतिय रिज़र बैंक ने एक बार फिर से बड़ा फैसला लिया है RBI ने 2016 के नोट बंदी के बाद जाड़ी 2000 रुपए का नोट को वापस लेने का एलार किया है हलाकि बजार में मौझूद 2000 नोट फिलाल चलन में रहेंगे वहीं भारतिय रिज़र बैंक ने बैंकों की सला दी है कि ततकाल प्रभाव से 2000 रुपए की नोट जाड़ी करना बंद कर दे RBI ने कहाए कि 30 सितंबर तक यह नोट सर्कुलेशन बने रहेंगे यानि जिनके पास इस समय 2000 रुपए की नोट है उन्हें बैंक से एक्सेंज करना होगा RBI ने प्रेस रिलीज में बताया है कि 2018 और 2019 में ही 2000 रुपए का नोट को च्छापना बंद कर दिया गया था 716 नोवंबर में नोट बंदी के 2000 रुपए के नोट जो है वो लाया गया था नोट बंदी में 500 और 1000 रुपए के नोट बंद कर दिया गया था वहीं आपको बदाते चले कि एक बार फिर 20-1000 रुपए तक के नोट बदले जाएंगे अगर आपके पास 2000 के नोट है तो 30 सितंबर की तारीक याद कर ले 30 सितंबर की तारीक आप याद कर ले आप 30 सितंबर तक 2000 रुपए के नोट जो है बदल सकते है वहीं इससे पहले आप बैंक में जाकर इससे बदल सकते है यानि कि 30 सितंबर तक आप अपने नजदीकी बैंक में जाकर 2000 से के बदल पाएंगे इसके बदले आपको दूसरी वैलिड कैरेंसी मिल जाएगी वही आपको बताते चलें कि इस वक्ती बड़ी खबर सामने आ रही है देखें कि जो 2000 का नोट है वो बंद हो गया है अर्बियाई के गाइडलाइन के मुताबिक बैंकों में 2000 के नोट बदलने अलग स्पेशल विंडो होंगे वही जहां आप असानी से 2000 के नोट बदल पाएंगे एक अनुमान के मुताबिक फिलहाल सरकुलेशन में 32,000 कडोर 2000 के नोट है अब देखना या है कि कि कितने नोट बै बैंक ने 500 और 2000 रुपए के नए नोट जारी किये थे रिजर्बैंक का मानना था कि 2000 रुपए का नोट उन नोटों की वैल्यू की भरपाई असानी से कर देगा जिन्हें चलन से बाहर कर दिया जाएगा तो इस वक्ति आपको हम बड़ी कबर बता रहे है भारतिया फेस्बूक पेज पर देख रहे है तुमारे पेज को लाइक फॉलो कर ले वीडियो यूटूब पर देख रहे है तो चैनल को जाकर जरूर सब्सक्राइब कर ले और 20 सितंबर का दीन याद रखे 20 सितंबर तक आप जो है आप अपने नोटों को बदल सकते हैं खैर जो भी अपडेट होगा आप तक पहुंचाते रहेंगे अंतक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि अपका बहुत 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 शुक्रिया